प्रेंज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोज आप तक आसानी से पहुंच सके दोस्तों किड्नी में पत्री बेहत दर्दनाग होती है कई बार तो दर्द इतना अधिक बढ़ जाता है कि व्यक्ति को अपना रोज मर्रा का काम करने में भी परिशानी होती है ऐसे में आप कुछ घरेल उपाए अपना सकते हैं नीमू के रस और ओलेव ओयल का मिश्रण कुदरती रूप से गैल ब्लैडर की पत्री को दूर करने में मदद करता है लेकिन इसका इस्तेमाल किड्नी की पत्री को दूर करने के लिए भी किया जाता है नीमू में मौजूद से ट्रिक एसिड कैल्शियम आधारे किड्नी स्ट बाहर निकल जाए तो आपको इस उपचार की जरूरत नहीं होगी ध्यान दें कि बड़े किड्नी स्टोन में ये इलाज अधिक उपयोगी नहीं हो सकता सेब का सिरका भी किड्नी स्टोन को दूर करता है इसके साथ ही रक्त और पिशाब में ख्यारिय प्रभाव भी डालता ह उपयोग एक कब गुन्वने पानी में दो चमच और्गेनिक सेब के सिरके में एक चमच शहद मिला ले इस मिश्रन को दिन में कुछ बार पिए अनार के जूस और बीज दोनों में किड्नी स्टोन को दूर करने की ख्शम्दा और गुण होते हैं उपयोग रोजाना एक अनार खाएं या एक गिलास अनार का ताजा रस पिएं आप फूरूट सलाद में भी अनार का सेबन कर सकते हैं विकल्प के रूप में आप एक चमच अनार के बीज को पीस कर उसका पेस्ट बना लीजिए इस पेस्ट को बीन्स के सूप के साथ खाईए इस मिश्रंट से किड्नी का स्टोन समाप्थ हो जाएगा तुल्सी पूरी सेहत के लिए बहुत फाइदमन होती है किड्नी के लिए भी इसका सेवन बेहद उप्योगी माना जाता है तुल्सी का सेवन करने से किड्नी स्टोन पेशाप के रास्ते बाहर निकल जाता है उप्योग एक चमच तुल्सी के रस में शहद मिला ले 5-6 महीने रोज सुभेस का सेवन करे अगर आप शहद नहीं मिलाना चाते तो आप यूँ ही 2-3 पते तुल्सी के चबा कर खा सकते हैं आप चाहें तो तुल्सी की चाय भी पी सकते हैं उबलते हुए पानी में 5-6 पते तुल्सी के डाल कर 10 मिनट तक उबा लिए इसमें एक चमच शहद मिलाईए ठंडा होने पर इसका सेवन कीजिए तर्बूज भी किड्नी स्टोन को दूर करने में मदद करता है तर्बूज में कैलशियम और मैगनीशियम बहुत मातरा में होता है पुटेशियम किड्नी को स्वस्त रखता है ये पेशाब में एसिट के स्थर को भी नियंतरित रखता है पुटेशियम के साथ ही इसमें काफी मात्रा में पानी भी होता है इससे किड्नी से स्टोन बाहर निकलने में मदद मिलती है नियमित रूप से तर्बूस का सेवन करने से आप किड्नी स्टोन से बच सकते हैं आप तर्बूस के बीज भी खा सकते हैं इस उपचार को आजमाने से पहले डॉक्टर से जरूर बात करें अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेर करें इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बैल आइकल को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियो साब तक आसानी से पहुंच सकें थैंक यू